जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 22 जून 2021 को होने वाले शुक्र के राशि परिवर्तन के बारे में। शुक्र मिथुन राशि से निकलकर कर्क राशि में प्रवेश करेंगे और शुक्र को एक शुभ ग्रह माना गया है। किसी भी जातक के जीवन में भौतिक सुखों का दाता शुक्र को ही माना जाता है। शुक्र यदि कुंडली में कमजोर स्थिति में है तो वैवाहिक जीवन कलह से भर जाता है, साथ ही आर्थिक संकटों का भी सामना करना पड़ता है और स्वास्थ्य संबंधित परेशानियां भी होती हैं। और शुक्र यदि बली अवस्था में है तो जातक की कुंडली में ऐसे लोग वैवाहिक जीवन बेहद सुखद व्यतीत करते हैं, साथ ही भौतिक सुख की जीवन में कमी नहीं होती है और ऐसे लोगों को कला के प्रति रुझान होता है। और जो ज्योतिष के अनुसार मौजूद बारह राशियों में से शुक्र वृषभ और तुला राशि का स्वामी माना जाता है। मीन राशि में शुक्र उच्च का होता है और कन्या में नीच का होता है, यानी कमजोर होता है। और वहीं सत्ताईस नक्षत्रों में भरणी, पूर्वाषाढ़ा और पूर्वा फाल्गुनी पर शुक्र का ही आधिपत्य होता है। और 22 जून मंगलवार दोपहर दो बजकर सात मिनट पर shukrkagochar चंद्रमा के स्वामित्व वाली कर्क राशि में होने जा रहा है। और शुक्र कर्क राशि में 17 जुलाई 2021 शनिवार की सुबह नौ बजकर तेरह मिनट तक रहेंगे। इसके बाद वो सिंह राशि में गोचर कर जाएँगे। तो जानते हैं शुक्र का चंद्रमा के स्वामित्व वाली कर्क राशि में गोचर करने से धनु राशि के लोगों के जीवन में क्या बदलाव देखने को मिलेगा। और shukrkagochar आपके अष्टम भाव में होगा। इस गोचर के दौरान आपको अपने विरोधियों से, प्रतिद्वंद्वियों से सावधान रहने की आवश्यकता होगी। आपके कुछ मित्र, मित्र भी आपको धोखा दे सकते हैं, तो उनसे भी सावधान रहना होगा। अचानक लाभ या हानि होने की संभावना होगी। जो इस राशि के छात्र उच्च शिक्षा प्राप्त करने का विचार बना रहे हैं या किसी प्रतियोगिता की तैयारी कर रहे हैं, उन्हें भी इस दौरान कुछ उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे, लेकिन हिम्मत ना हारें, धैर्य रखें और निरंतर मेहनत करते रहें तो आपको अच्छे फल की प्राप्ति होगी। इस राशि के कारोबारियों को इस समय किसी भी तरह के लेन देन में सावधानी रखने की आवश्यकता है। कोई भी लेन देन करते समय कागजी कार्रवाई अवश्य करें, किसी पर आंख बंद करके भरोसा ना करें, सावधान रहें और इस गोचर के दौरान किसी को भी पैसा उधार देने से बचें और स्वास्थ्य को लेकर भी थोड़ी सी सावधानी रखें।
दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब, शेयर व लाइक अवश्य करें। जय माता दी दोस्तों।